दोस्तों तो चलिए स्वागत है आप सभी का। पहले मैं बताता हूँ हमारे वेबसाइट को ऑपरेट करना। तो सबसे पहले जो है आपको जाना होगा गूगल क्रोम पे और गूगल क्रोम ओपन कर लेना अपने कंप्यूटर पे और आपका एड्रेस बार में W W W dot N C skill dot in आपको जो है लिखना होगा। और उसके बाद जैसे ही इंटरप्रेस करते हैं, इंटरप्रेस करने से हमारा वेबसाइट इस तरह से इंटरप्रेस खुलेगा, जहाँ पे आपको एक लॉगिन ऑप्शन दिखेगा। लॉगिन में जाकर सेंटर लॉगिन में आपको प्रेस करना है दोस्तों। और यहाँ पे जो है अब जब सेंटर फ्रेंचाइजी के लिए डाला जाता है तो उस समय आपका जो ईमेल आईडी आप डाले होंगे वो ईमेल आईडी आपका लॉगिन होता है, सेंटर का लॉगिन होता है। तो आपको जो है जिस सेंटर जो फ्रेंचाइजी लिए हैं वो सेंटर ऑनर का जो भी मेल आईडी वहाँ आपको लिख देना है, ठीक है, मेल आईडी ईमेल आईडी पे। और उसके बाद दोस्तों आपको जो है पासवर्ड जो प्रोवाइड होंगे हमारे तरफ से, ठीक है, आफ्टर फ्रेंचाइजी के बाद वो पासवर्ड आपको वहाँ पे लिखना होगा। और जैसे ही आप पासवर्ड एंट्री करते हैं, देन इंटर मारते हैं या लॉगिन पे जाते हैं तो आपको एक डैशबोर्ड मिलेगा। आप देख सकते हैं ये पूरा डैशबोर्ड में सबसे पहला काम होता है आपको कोर्स ऐड करना, जो कि आप देख सकते हैं ऐड कोर्स पे जाके जैसे क्लिक करते हैं आपको सारा का सारा जो है यहाँ पे कोर्स आपको देखने मिलेगा, जो जो कोर्स हमारे पास अवेलेबल है। इसके अलावा कुछ ऐसे भी कोर्स होता है जो अपने से चला सकते हैं, तो उस कोर्स को भी आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे ऐड दिस कोर्स मतलब जो कोर्स को आप रनिंग करना चाहते हैं, ठीक है, ऐड दिस कोर्स करिएगा। जो भी कोर्स आप ऐड करेंगे वो सारा दिखेगा आपका कोर्स लिस्ट में, जैसे कि हमने कर रखा है, देख सकते हैं, ठीक है। जो सब हम वहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड कोर्स में, वो देखिए हमारा कोर्स लिस्ट यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो इस तरह से ऐड कोर्स आपको सबसे पहले कोर्स ऐड कर लेना है। और ऐड कर लेने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा कोर्स ऐड करते साथ ही यहाँ पे जो है आपको दिखने लगेगा कौन सा कोर्स में क्या क्या जो है टॉपिक दिया गया है, ठीक है, जो हमारे तरफ से प्रोवाइड किया है गया है, ठीक है। आपका सेमेस्टर जैसे कि पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है, दो सेमेस्टर का एडवांस है, ठीक है। और इसके अलावा देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे कोर्स ऐड होने के बाद ही ये ऑप्शन आएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ से आपका को ऐड हो जाएगा कोर्स, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन था, अगर कोई स्टूडेंट सॉरी अगर कोई सेंटर को अगर नया कोर्स चालू करना है तो आप यहाँ पे देखिए ऐड कोर्स में जाके अब उस कोर्स का नाम आपको लिखना है और वो ड्यूरेशन कितने मंथ का रहेगा वहाँ पे आपको ड्यूरेशन देना है। ड्यूरेशन देने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मंथ में आपको दिया गया है सिलेक्ट करने का, तो यहाँ पे आप लिखिएगा और यहाँ पे मंथ सिलेक्ट करिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों वो जो कोर्स है वो कितने सेमेस्टर का रहेगा, एक सेमेस्टर, दो सेमेस्टर, यहाँ पे एक सेमेस्टर का दिया गया है। अगर आपको दो सेमेस्टर चलाना तो आप वहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करिएगा तो आपको दो सेमेस्टर में मतलब आपको दो भाग में आप कोर्स को चला सकते हैं। सब्जेक्ट में जो है आपको कोर्स में क्या-क्या सब्जेक्ट रखेंगे वो सारा मतलब सिलेबस, आपका सिलेबस का जो सॉफ्टवेयर कराएंगे उनका नाम लिखना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आपको ऐड कोर्स कर देना है और उसके बाद वेरिफिकेशन हमारे पास आता है, आफ्टर एक दो घंटे के बाद आपको अप्रूवल मिल जाएंगे और वो कोर्स जो आप ऐड किए वो कोर्स आपका लिस्ट में भी वो दिखने लगेगा। इस तरह का ये लिस्ट में आपका दिखेगा कि वो कोर्स आपका ऐड हो चुका है, ठीक है दोस्तों।
तो आई थिंक मेरे को समझ, आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा कि कोर्स का ऐड किस तरह से आप कर सकते हैं। कोर्स ऐड करने के बाद जो सेकंड ऑप्शन रहता है वो हमारा वॉलेट, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे देखिए बच्चों का जब आप एडमिशन करते हैं तो उसमें कुछ वॉलेट का आपको अपडेट करना होगा। जब हमारा देखिए पैनल पे दिया गया है, यहाँ पे जाकर क्यू आर कोड स्कैन करके आप जो अमाउंट डालना चाहते हैं, हमारा मिनिमम अमाउंट रहता है थ्री हंड्रेड, आप यहाँ पे थ्री हंड्रेड पेड करके जो है अपना वॉलेट को अपडेट करा सकते हैं। जब तक दोस्तों वॉलेट अपडेट नहीं होगा तब तक आप स्टूडेंट ऐड नहीं कर सकते हैं। और जब पेमेंट करने के बाद आपको ट्रांजैक्शन आईडी, अमाउंट और यहाँ पे वॉलेट रिचार्ज सेलेक्ट करके जो भी आप अमाउंट दिए हैं उसमें सबमिट करना पड़ेगा। और सबमिट करते साथ ही आपको विद इन दस से पंद्रह मिनट के अंदर वॉलेट भी अपडेट आपको दिख जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपको वॉलेट में रिचार्ज कर लेना है, दैट मीन्स आपको अपडेट कर लेना है क्यूआर कोड के थ्रू। और वो आपको जो भी आप पेमेंट अपडेट करेंगे ना, वो आपको रिचार्ज वॉलेट के सामने देख सकते हैं कि येलो जो आपका ऑप्शन दिया गया है वहाँ पे आपको दिखेगा कितना अमाउंट आप ऐड किए हैं। ठीक है, और हमने बहुत मिनिमम अमाउंट से ही रखा है। ठीक है, only for three hundred minimum amount है, थ्री हंड्रेड से आप एक या दो स्टूडेंट का ही ऐड कर सकते हैं। तो कुछ कुछ लोगों को ये भी डाउट रहता है कि आखिर एक स्टूडेंट का कितना अमाउंट लगेगा, तो आपका जो है वो डैशबोर्ड में आप जैसे क्लिक करेंगे आपको दिख जाएगा। ठीक है, वन टू थ्री मंथ के लिए वन फिफ्टी कटेगा और सिक्स मंथ वाले का टू हंड्रेड, ठीक है, और आपका वन ईयर का टू फिफ्टी करके आपका एक स्टूडेंट का कटेगा, ठीक है ना, वॉलेट से। इसके बाद दोस्तों आपको ऐड स्टूडेंट पे जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा स्टूडेंट का पैनल होता है जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक न्यू एंड ओल्ड। तो आप जब नया फ्रेंचाइज लेते हैं तो आपको ओल्ड का ऑप्शन नहीं मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे न्यू स्टूडेंट ऐड करने का ही ऑप्शन दिया जाएगा। जब आपका फ्रेंचाइजी थोड़ा पुराना होगा तीन से छः महीना, तो आपको ओल्ड का भी ऑप्शन मिल जाएगा, है ना। न्यू स्टूडेंट में आप क्या है, जब एडमिशन लिया जाता है तभी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन किया जाता है, ताकि न्यू एडमिशन करने के बाद आफ्टर सिक्स मंथ या वन ईयर के बाद वो सर्टिफिकेट जनरेट हो गए। और ओल्ड में क्या होता है, आप बैक डेट से भी सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हैं। तो ये ओल्ड ऑप्शन आपको कुछ दिन बाद चालू होता है, एक से दो महीना तीन महीना के बाद जो है ओल्ड ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे हम स्टूडेंट का यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, इसके बाद पूरे फॉर्म में जो है दोस्तों स्टूडेंट का सारा डिटेल्स भरा जाता है। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं स्टूडेंट का नेम हो गया, फादर्स नेम हो गया, मदर्स नेम हो गया, स्टूडेंट का मोबाइल नंबर हो गया या पेरेंट्स का जो भी हो, जेंडर, मैरिटल स्टेट, फिर date of birth, date of birth आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है ना, यहाँ पे ऑप्शन दिया रहता है। एंड कौन सा क्वालिफिकेशन है आफ्टर ग्रेजुएशन, मैट्रिक, इंटर, कोई भी एड्रेस, प्रॉपर एड्रेस, इसके साथ पिन कोड, कौन सा सिटी से बिलोंग्स करता है स्टूडेंट, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट। ठीक है, इसके बाद यहाँ से कोर्स आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही हम स्टूडेंट का यहाँ पे न्यू स्टूडेंट सिलेक्ट करते हैं ना, आपको कोर्स भी सारा दिखने लगेगा। तो कौन सा कोर्स में बच्चे का एडमिशन हो रहा है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, और उसका क्या कोर्स फ़ी लगेगा वो भी आपको साइड में देखिए लगा गया। इस तरह से जो है जैसे सेशन को आप सेशन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए सेशन सिलेक्ट होगा कि आपको कितने दिन का कोर्स है, वो ऑटोमेटिक बाद वाला जो है सेशन फ्रॉम, जो सेशन फ्रॉम है ना वो आपको सिलेक्ट करना है। सेशन टू ऑटोमेटिक है, सेकंड वाले कॉलम ऑटोमेटिक डेट आ जाते हैं। जैसे आई थिंक अभी मान लीजिए नवंबर चल रहा है, नवंबर का कोई एक डेट सिलेक्ट करते हैं तो सिक्स मंथ के बाद ऑटोमेटिक वो दिख जाएगा कि आपका फाइनल सेशन कब कंप्लीट होता है, ठीक है ना। तो इस तरह से जो है आप सेशन को भी यहाँ पे जैसे कि सेशन सिलेक्ट हुआ देख सकते हैं, सेकंड वाला ऑटोमेटिक ऑप्शन आ जाएगा क्योंकि वो सिक्स मंथ का अपना काउंट कर लेगा। अगर सिक्स मंथ का कोर्स है, वन ईयर का कोर्स है तो ऑटोमेटिक वन ईयर से वो काउंट करके अपना वो सेशन को कंप्लीट कर लेता है, ठीक है ना। जैसे ओल्ड स्टूडेंट में क्या होता है, हम बैक डेट जा सकते हैं, कितना भी प्रीवियस डेट जा सकते हैं, लेकिन न्यू स्टूडेंट जब रजिस्ट्रेशन करेंगे हमको टुडे वाला देना होगा, लेटेस्ट करेंट डेट देना पड़ेगा। यही दोनों में फ़र्क है, new student and old student. इसका भी वीडियो हम आगे पूरा क्लियर करा देंगे आपको, वेबसाइट पर अपलोड जो है हमारा यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाएगा। इसके बाद देख सकते हैं फ़ोटो को जो है स्टूडेंट फ़ोटो हमको जो है थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे रिवर्स हो गया, स्टूडेंट का फ़ोटो जो है यहाँ से अपलोड करना होगा। देन यहाँ पे आईडी जो आप उसका जो प्रूफ दे रहे हैं, आधार कार्ड वोटर कार्ड जो भी हो, आईडी नंबर हो गया। और उसके नीचे देखिए आईडी का फ़ोटो जो है आपको देना पड़ रहा है। दोस्तों यहाँ पे जो भी फ़ोटो अपलोड होंगे ना पचास के बी से नीचे होना चाहिए क्योंकि हमारा सॉफ्टवेयर पे ही बना हुआ है, ठीक है। और एक मार्कशीट चाहिए। अगर दोस्तों टेंथ से बिलो होगा तो आप जो है नॉर्मल टेंथ के नीचे वाले जो भी रिजल्ट कार्ड होंगे उसको आप अपलोड कर सकते हैं। और टेंथ वाले का तो दिक्कत नहीं है, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वालों के तो ऑलरेडी मार्कशीट मिले रहते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर जूनियर लेवल में क्लासेस करा रहे हैं फोर फाइव सिक्स क्लास, तो कोई ना कोई क्लासेस के उनके रिजल्ट कार्ड मिलते हैं, उसको आप अपडेट कर सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी एक रिजल्ट कार्ड या मार्कशीट आप अपडेट कर दे सकते हैं वहाँ पे। और इस तरह से जैसे जैसे जब अपडेट हो जाएगा देन इसके बाद अपडेट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे नीचे में एक सबमिशन का ऑप्शन भी रहेगा, देख सकते हैं यहाँ पर सबमिट I agree में क्लिक करना है, देन सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे ना वो स्टूडेंट का सबमिट होने के बाद आपको स्टूडेंट लिस्ट में वो दिखने लगेगा। इस तरह का देखिए दोस्तों एक लिस्ट आएगा, यहाँ पे आपका स्टूडेंट का जो है आईडी कार्ड, उसका फॉर्म सब कुछ जनरेट होगा। आप देख सकते हैं हमारा पैनल में क्या है, टोटली बहुत ईजी हमने पैनल को बनाया है। आप काम जब करेंगे आपको समझ में आएगा। यहाँ पे फॉर्म जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए उसका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा आपका, आप देख सकते हैं बहुत सुंदर तरीके से। जैसे हम फॉर्म डाउनलोड हो गया, आप देख सकते हैं स्टूडेंट का टोटल फॉर्म क्या क्या सब्जेक्ट है, क्या नाम है, नहीं है, कौन सा कोर्स में एडमिशन, टोटल ये चीज़ आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद आईडी कार्ड को भी आप जैसे ही क्लिक करते हैं उसका भी पीडीएफ जनरेट हो जाएगा। आप आईडी कार्ड को प्रिंट करवा के दे सकते हैं बच्चों को। देखिए इस तरह से एक आईडी कार्ड जो है आपका जो है प्रिंट हो जाएगा हमारा। तो सब कुछ हमने दे रखा है। साथ में यहाँ पे जो है कुछ ऑप्शन दे रखा है, अगर गलत हो जाता तो देखिए आपका एडिट भी ऑप्शन रखा गया है, एडिट के थ्रू आप जो है नाम वगैरह एडिट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जो है हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है स्टूडेंट का। तो ये बहुत ईजी प्रोसेस है दोस्तों, आराम से आप ऑपरेट कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंचाइजी लीजिए और बहुत अच्छे काम करने के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे अच्छा ऑप्शन हमने दे रखा है कि आपका जो है मैनेज फ़ी, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप स्टूडेंट का फ़ी ले रहे हैं तो मैनेज फ़ी से उसका भी मैं आगे वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। और एग्ज़ाम आप सेट कर सकते हैं आफ्टर कंप्लीट जब हो जाएगा सेशन सेट एग्ज़ाम के थ्रू, उसका भी वीडियो मैं आगे जो है आपको अपलोड करके दिखाऊंगा। अभी तो फिलहाल मैं रजिस्ट्रेशन का वीडियो आपको सामने लाया हूँ, तो आशा करता हूँ दोस्तों समझ में आया होगा।